Hello and welcome to the E Z classes. ये वीडियो एक तरह से उसी कंटिन्यूएशन में है जो पब्लिक गुड्स और प्राइवेट गुड के डिफरेंस पर या मार्केट फेलियर के ऊपर in case of public good जो हमने बनाया था, तो एक तरह का कंटिन्यूएशन है। और ये वीडियो है merit goods के ऊपर। ओके, merit goods. पिछले वीडियोस में आपने देखा कि गुड्स को हमने दो कैटेगरी में डिवाइड किया था। वो क्या थी? पब्लिक गुड और प्राइवेट गुड। ओके, मैंने कहा था कि पब्लिक गुड्स की बहुत सारी कैटेगरीज हो सकती हैं, जैसे आ, उसके एक्सटेंट के एतबार से, स्प्रेड के एतबार से नेशनल पब्लिक गुड्स हो सकती हैं, ग्लोबल पब्लिक गुड्स हो सकती हैं, लोकल पब्लिक गुड्स हो सकती हैं। ये तो उसके स्प्रेड के हिसाब से हो सकती हैं। और दूसरी चीजें कंजेस्टेबल पब्लिक गुड्स हो सकती हैं, यानी ये चीजें जो हैं खासतौर से ये वाली ज्योग्राफिकल स्प्रेड तो छोड़ दी, उसके ऊपर एक्शन जो है वो आपका उसी हिसाब से होगा। फॉर एग्जाम्पल, जब नेशनल पब्लिक गुड्स की बात आती है तो आप ये नहीं कह सकते कि ये हम यहाँ पर कर रहे हैं उससे दूसरा कंट्री क्यों अफेक्टेड हो रहा है। अगर आप कोई मेजर्स ले रहे हैं, गवर्नमेंट कुछ पैसा खर्च कर रही है, तो इन्वायरमेंट अगर क्लीन हो रहा है तो दूसरे उसको, जैसे अक्सर आपने सुना होगा जब दिल्ली का पोल्यूशन होता है तो ये कहा जाता है हरियाणा और पंजाब में जो पराली जलाई जाती है खेतों में उन दिनों में उसका धुआं इधर आता है तो होता है, तो जाहिर है धुआं तो बाउंड्रीज देखता नहीं है। नेशनल लेवल पे फॉर एग्जांपल अगर कोई न्यूक्लियर वो होता है, क्या कहते हैं, स्प्रेड, तो उसका इफेक्ट पूरी दुनिया में हो सकता है। लोकल लेवल पे तो एक्शंस जो हैं वो डिफरेंट हो सकते हैं, उसमें इन्वॉल्व मल्टीपल लेयर्स का हो सकता है, लेकिन वो पब्लिक गुड रहेंगी। दूसरी पब्लिक गुड्स के क्लासिफिकेशन जो हैं वो हो सकते हैं congestible goods, club goods etcetera. इनमें क्या होता है, वो पब्लिक गुड ही रहती हैं, लेकिन कुछ ना कुछ फीचर्स पे उसके असर होता है और उसका ट्रीटमेंट जो है वो गवर्नमेंट के जरिए डिफरेंट होता है। लेकिन वो हमारा टॉपिक आज का नहीं है। हमारा टॉपिक है आज का merit goods. Merit goods जो है वो इस ब्रॉड क्लासिफिकेशन में, जो हमने ब्रॉड क्लासिफिकेशन किया था गुड्स का between public goods and private goods, यानी प्राइवेट गुड्स जहां पर कंजम्पशन राइवल है और एक्सक्लूजन फीजिबल है, ठीक है, ये merit goods प्राइवेट गुड्स में आती है। Okay, comes under the category of of private good. Private good की कैटेगरी में आते हैं, क्यों? क्योंकि राइवल कंजम्पशन है और फीजिबल एक्सक्लूजन है, यानी ऐसा नहीं है कि अगर वो गुड प्रोवाइड की जा रही हैं तो कोई तरीका नहीं है कि उसके कंजम्पशन से आप किसी को रोक ना सकें, आप रोक सकते हैं। अच्छा, सवाल यह है कि फिर इनको कैटेगराइजेशन का बेस क्या है, क्यों इसको किया गया प्राइवेट गुड है? ये merit goods वो हैं जिनके बारे में ये पाया जाता है कि अगर इनको मार्केट मैकेनिज्म के थ्रू प्रोवाइड किया जाएगा, जो कि हो सकती है, मार्केट मैकेनिज्म के थ्रू अगर प्रोवाइड करेंगे तो it will lead to inefficient allocation. अब मैं इसको समझाता हूं कि inefficient एलोकेशन क्या होता है। ठीक है, inefficient एलोकेशन वो होता है यानी जो लोग इसको कंज्यूम करेंगे, क्या उसका कंजम्पशन उतना ही होगा जितना होना चाहिए एक बेटर सोसाइटी में, एक अच्छी सोसाइटी में जो प्रोग्रेस कर रही है, उससे ज्यादा होगा या उससे कम होगा, दोनों ही चीजों में उसका आ, उसका असर पड़ेगा इकोनॉमी पर। मैं एग्जाम्पल देता हूं आपको, फॉर एग्जाम्पल एजुकेशन। अच्छा, मार्केट कैसे प्रोवाइड करेगी? मार्केट में तो एक डिमांड कर्व है जो कि लोगों ने अपनी प्रीफरेंस रिवील की हुई है कि कितना प्राइस वो पे करने को तैयार हैं, कितनी गुड्स के लिए, कितनी यूनिट्स ऑफ गुड्स के लिए वो पे करने को तैयार हैं, और एक सप्लाई। ओके, तो education is one such thing. For example, मैं एजुकेशन की बात कर रहा हूं, एक मिसाल के लिए, उदाहरण के लिए एजुकेशन। तो एक डिमांड होगी, एक सप्लाई होगी और एक प्राइस होंगे। जो प्राइस होंगे वो वो होंगे जिसके ऊपर वो क्वांटिटी जितने लोग प्रोवाइड करने के लिए तैयार हैं सप्लायर्स, और जो लोग डिमांड करने को तैयार हैं वो बराबर हैं और वो हो रहा है। इसका मतलब जो लोग सप्लाई कर रहे हैं उनको कोई नुकसान नहीं है इसमें, उस रेट पर सप्लाई करने में, इसलिए कि उनकी कॉस्ट रिकवर हो रही है, कॉस्ट ऑफ प्रोविजन, और प्रॉफिट भी बना रहे होंगे यकीनन। या परफेक्ट कंपटीशन की अगर भाषा में हम उसको खाली नॉर्मल प्रॉफिट वाली बात करें तो उसमें भी कॉस्ट कम से कम वो पोर्शन जो कि एंटरप्रेन्योर का अपना रीजनेबल प्रॉफिट है वो कम से कम आ रहा है उसको, तो रीजनेबल प्रॉफिट तो हर हाल में है, ठीक है। लेकिन वो प्राइस जो मार्केट में सेटल हुए उसके ऊपर इस चीज की पॉसिबिलिटी है कि वो प्राइस जरूरत से ज्यादा हो। अब मैं एजुकेशन की एग्जांपल देता हूं।
बहुत से लोग हिंदुस्तान में, मेजॉरिटी ऑफ देम, जहां पर एजुकेशन हासिल कर रहे हैं, चाहे वो स्कूल लेवल की हो, चाहे वो स्कूल लेवल पे तो अब प्राइवेट का बहुत ज़्यादा चलन हो गया है, क्योंकि प्राइवेट स्कूल तकरीबन गांव-गांव खुल गए हैं और प्राइवेट स्कूल को सरकारी स्कूल से बस थोड़ा ही बेटर होना है। जैसा कि मैं आपको एक एक चुटकुला भी यहाँ पर सुना सकता हूँ कि जंगल में दो लोग थे साथ और शेर मिल गया और शेर ने जब उनको दौड़ाया तो वो भागे। भागते हुए एक दोस्त ने दूसरे से कहा कि भागने से कोई फ़ायदा नहीं, हम शेर से तेज़ तो भाग नहीं सकते। तो दूसरे दोस्त ने कहा कि हमें शेर से थोड़ी, मुझे तो तुमसे तेज़ भागना है, वो एक ही तो तो खाएगा। तो वही हाल है कि प्राइवेट एजुकेशन अगर है भी तो उसे तो सरकारी स्कूलों से थोड़ा सा भी बेटर हो तो उनको क्लाइंट्स मिलते रहेंगे, ठीक है। लेकिन मसला क्या है, प्राइवेट एजुकेशन के जो प्रोवाइडर्स हैं वो अपनी कॉस्ट तो रियलाइज करेंगे ना। अब आप लीजिए, चाहे स्कूल हो चाहे यूनिवर्सिटी हो, मैं यूनिवर्सिटी की बात करता हूं, many of you must be doing graduation और post graduation, I mean under graduate course, that is bachelor's degree और the masters degree. अगर इसमें गवर्नमेंट की सब्सिडी नहीं है, गवर्नमेंट की सब्सिडी बहुत हैवी हो सकती, गवर्नमेंट की सब्सिडी नॉर्मली बहुत हैवी होती है, जहां पर आप ट्यूशन फीस के नाम पे जो देते हैं that is just a peanut, एक बहुत ही मिनिस्कूल अमाउंट है जो आप देते हैं ट्यूशन फी बारे में, कहीं सौ रुपए दे रहे हैं, कहीं डेढ़ सौ रुपए दे रहे हैं। अगर गवर्नमेंट बीच में नहीं है, खाली मार्केट ही तय करेगी, तो क्या होगा, cost of providing this facility, this education, entire cost किससे रियलाइज की जाएगी? कंज्यूमर से। कंज्यूमर कौन है? स्टूडेंट्स हैं। तो एक बी ए का कोर्स या एम ए का कोर्स जो आप सौ डेढ़ सौ रुपए महीना की फीस देके करते हैं, वो हो सकता है आपको दस दस हजार या पांच हजार रुपए महीना देना पड़े, इसलिए कि टीचर की टीचर की फीस, बिल्डिंग का मेंटेनेंस, डेवलपमेंट का एक्सपेंसेस, बिजली का किराया, लेबोरेटरीज, कम कम से कम सोशल साइंस में कंप्यूटर लैब तो होते ही हैं, या साइंस की एजुकेशन है तो उसकी laboratory, administrative staff, non teaching staff, fourth grade जो आपका जो स्टाफ है, ये सारी किससे ली जाएगी, इसकी इसका खर्चा किससे लिया जाएगा? कंज्यूमर से। तो वो स्प्रेड कैसे किया जाएगा भाई? बी ए को पढ़ाने के लिए उ, उसका कैलकुलेट करेंगे कि बी ए के ऊपर हमारा इतना खर्चा आ रहा है क्योंकि इतने टीचर डिप्लॉयड हैं और जो सारी कॉस्ट आ रही है उनको इस पे अगर डालेंगे उनका शेयर इतना बनता है। जो कॉस्ट कैलकुलेशन बहुत आसानी से हो सकता है, कोई बहुत कॉम्प्लिकेटेड भी नहीं होगा। तो मालूम हुआ कि डेढ़ सौ रुपये महीना के बजाय आपकी आ रही है पाँच हज़ार, छः हज़ार, सात हज़ार रुपये महीना। पाँच हज़ार रुपये महीना का मतलब यह है साठ हज़ार रुपये साल, या दस हज़ार आ रही है तो बारह महीने का मतलब एक लाख बीस हज़ार रुपये साल। इस रेट पर इस बात की पॉसिबिलिटी है कि बहुत से बच्चे एजुकेशन को हासिल ना कर पाए क्योंकि ये उनके लिए अफोर्डेबल नहीं होगा। तो क्या होगा, ये कैटेगरी जो है, I mean आ, उनका लॉस है। ये इस कमोडिटी जो कि एजुकेशन है, it will remain under consumed. Education अगर अंडर कंज्यूम्ड होगी तो क्या ये उन बच्चों का जो एजुकेशन हासिल नहीं कर पा रहे हैं क्या खाली उन्हीं का लॉस है या इससे बियॉन्ड भी कोई चीज है? मेरा मानना यह है कि it goes beyond that. अगर बच्चे एजुकेशन हासिल नहीं कर पा रहे हैं तो उनका पर्सनल लॉस तो है ही है, that is undisputable. लेकिन क्या ऐसा नहीं हो रहा है कि इकोनॉमी भी अपने एक पोटेंशियल ह्यूमन कैपिटल से डिप्राइव हो रही है? उनमें से बहुत सारे प्रॉमिसिंग बच्चे हो सकते थे जो आगे चल के बहुत कुछ कंट्रीब्यूट करते नेशन बिल्डिंग में, इकोनॉमी के लिए, तो वो आपने उनको मौका नहीं दिया। क्यों नहीं मौका दिया? क्योंकि मार्केट डिटरमिन्ड प्राइस जो थे वो अफोर्डेबल नहीं थे उनके लिए। ओके, यानी जैसे कहते नहीं कि एक ऑप्टिमम प्राइस तो वो जब मार्केट डिमांड सप्लाई बराबर हो गई, डिमांड सप्लाई इंटरसेक्ट कर रहे हैं, क्यू एस और क्यू डी बराबर है, लेकिन ये प्राइस डिटरमिन हुए तो जैसे मिसाल के तौर पे ये डिमांड कर्व है, ये सप्लाई कर्व है, ये प्राइस है, ठीक है, किसी यानी इस प्राइस पर सिर्फ आपको ये क्वांटिटी है, मतलब आप इसको क्वांटिटी में किसी तरह से भी नाप लीजिए कि कितने बच्चे उस कोर्स को ऑप्ट करेंगे, कितने कोर्सेज आप रन कर पाएंगे, कितने सब्जेक्ट में रन कर पाएंगे, तो ये that can be worked out, वो कोई इतना मुश्किल काम नहीं। What about those, suppose मेरे ख्याल पॉपुलेशन आपकी इतनी है जो कि चाहते हैं एजुकेशन हासिल करना, लेकिन कब करेंगे? जब उनको इस प्राइस पर मिले, यानी पी जीरो पर मिले। जीरो का मतलब जीरो नहीं, मतलब कम पे मिले, तो इनको तो एजुकेशन नहीं मिल रही ना। तो ये सेगमेंट जो है वो आपकी पॉपुलेशन का, इसको अगर हम क्यू वन कर दें, ये सेगमेंट जो है ये एजुकेशन नहीं हासिल कर पाएगा। तो ये चीज जो गुड है, जो प्राइवेट गुड है, वो अंडर कंज्यूम रहेगी और under consume personal loss as well as national loss, और मतलब जो इकोनॉमी का लॉस, दोनों होगा। तो merit goods वो हैं, तो इसका मतलब क्या हुआ? एलोकेशन, एलो, ये गुड का एलोकेशन क्या हो रहा है? सिर्फ इतने लोगों तक पहुंच रही है, ठीक है, एक एक सेक्शन ऑफ the people तक रह रही है। तो एलोकेशन जो है वो ऑप्टिमम नहीं कहलाएगा इसका, ये डिजायरेबल लेवल तक का कंजम्पशन नहीं कहलाएगा, ये कहलाएगा अंडर कंजम्पशन, और अंडर कंजम्पशन जो है वो डिजायरेबल चीज नहीं है। तो इसलिए merit goods बाय डेफिनेशन वो हैं जो हैं तो private goods, but if they are, बल्कि मैं लिख दूं इसको वो ज्यादा अच्छा रहेगा, comes under the category of private good, यहां तो ठीक है, उसकी ये आपने करेक्टर्स भी बना दी, क्यों है प्राइवेट गुड में आती हैं, इसलिए कि इसको मैं बॉक्स में कर देता हूं। But if left to be provided through market, the allocation will be inefficient. That means in this case there will be under consumption. जितना कंजम्पशन आइडियली होना चाहिए उतना नहीं होगा। ओके, तो ये merit goods की डेफिनेशन है। अच्छा, health could be another example. भाई हेल्थ है, अगर आप अपनी बीमारी मतलब गवर्नमेंट नहीं प्रोवाइड कर रही है, हेल्थ भी प्राइवेट गुड है, क्योंकि दोनों ही प्रिंसिपल अप्लाई होते हैं। जैसे एजुकेशन में, एजुकेशन में यह है कि ज़ाहिर है एक कैपेसिटी है किसी भी यूनिवर्सिटी की, किसी कॉलेज की, एक कोर्स में अगर पचास बच्चों को एडमिट किया जा सकता है तो पचासी सीट हैं, कंजम्पशन राइवल। इसी तरह एक्सक्लूजन भी फीजिबल है, ऐसा तो नहीं है कि नहीं हो रहा है तो हम भी बैठेंगे क्लास में, आप भगा सकते हैं उसको, हम जो फीस देंगे वही आएंगे। इसी तरह हेल्थ, हेल्थ में क्या चीज़ है, अगर गवर्नमेंट नहीं है बीच में तो जो हॉस्पिटल्स हैं, जो क्लिनिक्स हैं वो प्राइवेट हैं, तो वो क्या है, सारी कॉस्ट अपनी उससे भी रियलाइज करेंगे। तो अगेन डिमांड और सप्लाई पे जाएगा मामला। डिमांड सप्लाई पे जाने का मतलब जो है उसके प्राइस ज्यादा ही होना। जब ज्यादा होंगे प्राइस, बल्कि एक एंगल से और देखिए, अभी तो फिर भी आपके कंट्री में, मतलब मैं इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में इस वक्त बात कर रहा हूं, दूसरी जगह पे किया जा सकता है, सिचुएशन थोड़ी सी बदल जाएगी। इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में क्या है, मेडिकल एजुकेशन जो गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं अभी भी बहुत सस्ती है। प्राइवेट कॉलेजेस की मेडिकल एजुकेशन के देख लीजिए, जहां पर आपको डोनेशंस जो हैं वो they run into nearly crore और पीजी की स्टडी और more than a crore, something like that. मुझे नहीं मालूम, मेरा फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन this is what I have been told, depending upon कि किस कॉलेज की बात कर रहे हैं, तो इन एनी केस is substantial. तो अब जो बच्चे इतनी फीस देके एक ट्रेंड डॉक्टर बनेंगे, तो ये भी तो उनका इन्वेस्टमेंट ही है ना। वो काहे में इन्वेस्ट कर रहे हैं, वो अपने ह्यूमन कैपिटल में इन्वेस्ट कर रहे हैं कि जो रियल रियलाइज करेंगे। तो जब वो प्राइवेट प्रैक्टिस करेंगे जाके, गवर्नमेंट बीच में नहीं है, उनको एजुकेशन हासिल करने में भी उतना लगा, तो वो कितना पैसा चार्ज करेंगे, अपनी ये चीजें भी रिकवर करेंगे। प्लस जो हॉस्पिटल को एस्टैब्लिश करने की जो कॉस्ट आएगी कि उनको एक्सरे मशीन लगानी है, उनको लैब एस्टैब्लिश करनी है, उनको दूसरे इंस्ट्रूमेंट्स लाने हैं, उसके लिए अगेन फिर वो लोन लेंगे, लोन लेंगे तो उसका खर्चा भी निकालेंगे। तो हेल्थ केयर जो है वो बहुत महंगी होगी।
महंगी होगी तो again a sizable portion of the population जो है, बड़ी तादाद पॉपुलेशन की, वो अच्छी हेल्थ केयर फैसिलिटी से डेप्राइव हो जाएगी, महरूम हो जाएगी, वंचित रह जाएगी। ओके, अच्छा, अब अगेन ये क्या खाली उनका लॉस है? उनका लॉस खाली नहीं है, इसलिए एक कि कंट्री जो है वो अच्छी क्वालिटी के ह्यूमन कैपिटल से फिर डिप्राइव रह गया, क्योंकि जो अपनी उनकी हेल्थ ही ठीक नहीं है, क्या खाक काम करेंगे, नंबर एक। नंबर दो ये कि एक बड़ी तादाद का पैसा जो वो अर्न कर रहे हैं उसका एक अच्छा खासा पोर्शन जो है वो हेल्थ केयर पे खर्च होगा। इवन खांसी जुकाम बुखार का भी जो खर्चा है वो अच्छा खासा होगा। मतलब यूनाइटेड स्टेट्स के बारे में कहा जाता है जहां पब्लिक हेल्थ केयर जो है बहुत अच्छी स्टेट में नहीं है और प्राइवेट हेल्थ केयर बहुत महंगी है। एक बार एक कॉन्फ्रेंस के सिलसिले में मैंने विजिट किया था तो मुझे एडवाइस किया गया था कि आप हेल्थ इंश्योरेंस लेके जाइएगा, यानी I went there for a week, लेकिन मैं हेल्थ इंश्योरेंस लेके गया था, उसने कहा कि बुखार आ गया तो इलाज नहीं करा पाओगे आसानी से। That is the situation. तो इसलिए गवर्नमेंट इंटरवीन करती है कि market-determined प्राइस जो है health care again private good, क्योंकि कंजम्पशन राइवल है, क्योंकि कोई किसी भी डॉक्टर की, किसी भी डायग्नोस्टिक फैसिलिटी की, किसी भी हॉस्पिटल की कैपेसिटी है, उतने उतने को ही कैटर कर सकती है वो। और एक्सक्लूजन भी फीजिबल है, ऐसा नहीं है कि नहीं साहब पहुंच गए, नहीं साहब देखेंगे कैसे नहीं, तो नहीं। जैसे डिफेंस है तो हम फायदा उठा रहे हैं तो उठा रहे हैं, हमें कुछ कहने की जरूरत थोड़ी, कहीं जाने की जरूरत थोड़ी, यहां नहीं हो सकता। लेकिन अंडर कंजम्पशन होगा, इसका भी अंडर कंजम्पशन होगा तो individual loss as well as national loss. तो वो चीजें जहां पर market-determined प्राइस जो हैं they lead to more, I mean lead to under consumption, और जिसे हम inefficient एलोकेशन कहते हैं, वो कहलाती हैं merit goods. अब एक सवाल इसमें और रह गया, क्या ये merit goods हमेशा merit goods रहेंगे? कभी ऐसा नहीं होगा कि गवर्नमेंट सेक्टर इनसे बाहर आ जाए? आंसर uh, मतलब कैटेगोरिकल नो नहीं है या कैटेगोरिकल यस नहीं है। फॉर एग्जाम्पल कंट्री इतनी प्रोग्रेस कर ले, लोगों की पर कैपिटा इनकम इतनी ज्यादा हो, लोगों की इनकम इतनी ज्यादा, फिर गवर्नमेंट को इस सेक्टर की जरूरत नहीं है। मेरे पास लाखों करोड़ों रुपए हैं, ठीक है, अगर जरूरत पड़ती है तो मैं चार छह लाख जो है अपने इलाज पे खर्च कर सकता हूँ, पचास हजार कर सकता हूँ, दस हजार कर सकता हूँ, depending upon the nature of बीमारी, ठीक है। तो तो merit goods जो हैं वहां पर वो merit goods नहीं रहेंगी, वो फिर प्राइवेट गुड बन जाएंगी, बशर्ते कि market-determined प्राइस के ऊपर उनका एलोकेशन जो है inefficient ना बने। डेफिनेशन वो है बिल्कुल उसी तरह से जैसे पब्लिक गुड की डेफिनेशन ये है कि वहां non rival consumption, non feasible exclusion है, इसलिए वो गवर्नमेंट के जरिए प्रोवाइड की जाती हैं। तो ये आपको क्लैरिटी होनी चाहिए। इसमें भी ये merit goods प्राइवेट गुड हैं, लेकिन merit goods इसलिए कहलाती हैं क्योंकि market-determined प्राइस जो है वो inefficient एलोकेशन को लीड करता है। अच्छा, अब सवाल यह है कि गवर्नमेंट इसमें इंटरफेयर करती है। गवर्नमेंट के पास इंटरफेयर करने के दो तरीके हैं। एक तरीका यह है कि आउटराइट सब्सिडी दे दे, यानी बहुत सी चीजें जो जिसका कंजम्पशन को बढ़ाना चाहती है, यानी यानी गवर्नमेंट जहां जहां भी सब्सिडी देती है, ऐसे मान के चलिए गवर्नमेंट जहां जहां भी सब्सिडी देती है, चाहे वो फूड सब्सिडी हो चाहे फर्टिलाइजर सब्सिडी हो, वो सब merit goods की कैटेगरी में आ जाएंगे। इसलिए कि in the absence of that subsidy, अगर वो सब्सिडी नहीं है तो फिर उसका कंजम्पशन, उसका यूज कम हो जाएगा, जो कि आपके जो उन इंडिविजुअल्स के लिए और नेशनल नेशन के लिए वो नुकसानदेह होगा और डिजायरेबल नहीं होगा। तो गवर्नमेंट एक तो आउटराइट सब्सिडी दे दे या डायरेक्ट कैश ट्रांसफर कर दे उन लोगों को, जो जो भी तरीका हो, लेकिन वो इस वक्त का टॉपिक नहीं है। लेकिन गवर्नमेंट को इंटरवीन करना पड़ता है इन ऑर्डर टू इंश्योर कि ये गुड्स जो हैं इनका एक सर्टेन अमाउंट कंज्यूम हो जो नेशन के लिए और इंडिविजुअल्स के लिए बेटर है। ओके, तो ये हैं हमारी merit goods. ओके, यानी पब्लिक गुड्स के सिलसिले में मार्केट जो है आउटराइट फेलियर है और merit goods के सिलसिले में मार्केट जो है वो inefficient है in allocating the goods. So guys, thank you very much.